Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel Plantss Space. हमारे आसपास कई ऐसे Medicinal Plants होते हैं जिसके बारे में हमें पता नहीं होता और फिर जब पता नहीं होता तो जानकारी के अभाव में वो प्लांट धीरे धीरे ख़त्म होते चले जाते हैं और जब असलियत में उनकी ज़रूरत पड़ती है तो वो प्लांट्स कभी मिलते भी नहीं हैं। तो ऐसे ही हमारे पास है एक अश्वगंधा का प्लांट जो कि हमने नर्सरी से लिया था और अब इससे इतने पौधे बन जाते हैं कि ज़रूरत ही नहीं पड़ती कि हम इससे नए पौधे ग्रो करें, क्योंकि ये Seeds गिरते रहते हैं मिट्टी में और वहीं से नए पौधे बन जाते हैं। तो ये जो प्लांट्स आप देख रहे हैं हेल्दी लीव्स हैं, ये नए पौधे हैं जो कि सीड से अपने आप ग्रो हो गए थे और लेकिन जो मदर प्लांट है इसके पास ही में जो रखा है वो देखने में आपको अच्छा नहीं लगेगा क्योंकि उस पर पत्तियाँ कम हैं और उस पर फ्लावरिंग भी हो रही है और उस पर Seeds भी बन रहे हैं। तो मदर प्लांट जो है वो बहुत सारे Seeds बनाकर देता है। आप चाहें तो खुद का एक अच्छा Medicinal Plant का गार्डन भी बना सकते हैं। इतने सारे Seeds ये बनाकर दे देता है। वैसे इसको कटिंग से भी ग्रो किया जा सकता है। अश्वगंधा को बीज से उगाना तो बहुत आसान है। जैसे अभी सर्दियां चल रही हैं तो अभी इसका ग्रोइंग सीज़न नहीं है। अब जब सर्दियां ख़त्म होने को आएंगी, लगभग स्प्रिंग सीज़न स्टार्ट होगा, फरवरी का समय जब शुरू होगा तो आप इनके बीज से इनके नए पौधे ग्रो कर सकते हैं। इन पे देखिए इतने छोटे-छोटे येलो कलर के फ्लावर्स आते हैं और फिर इन्हीं फ्लावर्स से ही सीड बनते हैं। सीड पॉड होता है एक मटर के दाने जैसा छोटा सा, और जब वो रेड कलर का हो जाए तो समझ जाइए इसमें Seeds पक चुके हैं और फिर आप उनको कलेक्ट कर सकते हैं और फिर आप उसको तुरंत भी ग्रो कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए अभी जनवरी चल रही है तो आप इसको फरवरी में भी इसके Seeds ग्रो कर सकते हैं। उसको हमने एक वीडियो आपसे शेयर की हुई है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप चेक कर सकते हैं। तो इस तरह का इसका ये सीड पॉड होता है जो कि कुछ कुछ देखने में रस भरी जैसा लगता है, बिल्कुल वैसे ही कवर में ये बंद रहता है और बंदरों ने अभी इसको देखा नहीं है। जब बंदर इसको देख लेते हैं तो ये सब खा जाते हैं। इसमें छोटे-छोटे से बीज होते हैं। तो ये जब हल्का सा ऑरेंज कलर में हो उसके बाद से आप इसको कलेक्ट कर सकते हैं अगर आसपास कहीं लगा हुआ है। हमारे यहाँ पर भी कई औषधीय पौधे लगे हुए हैं जिसको हम पर्सनली यूज़ नहीं करते हैं क्योंकि जब तक जानकारी ना हो तब तक कोई चीज़ यूज़ भी नहीं करनी चाहिए। लेकिन हमारे घर बहुत से ऐसे लोग आते हैं जो इन औषधियों को ढूंढते हुए आते हैं, तो सबको यहाँ पर मिल ही जाती है। तो हमारे लिए काम नहीं आ रही है लेकिन लोगों के लिए काम आ रही है। जो जानकार व्यक्ति है वो लेकर जाते हैं और उसको यूज़ भी करते हैं। तो हमने तो इसको एक शौकिया तौर पर लगाया हुआ है क्योंकि प्लांट्स ग्रो करने का शौक़ है और कोशिश रहती है कि जब जगह है तो हर Medicinal Plant ग्रो कर लिया जाए, जो जिसकी ज़रूरत हो उसको यहाँ पर मिल जाए। कभी किसी दिन आपको सारे पौधे दिखाएंगे। तो अभी इसके जो ये Seeds हैं इनको कलेक्ट कर लेते हैं इससे पहले कि बंदर इनको तोड़ कर ले जाए। तो कुछ इस तरह के ये Seeds हैं। अभी ये थोड़े कच्चे जैसे आपको दिखाई देंगे, लेकिन जैसे जैसे अब हमने इनको कलेक्ट कर लिया, अब इसको रख लेंगे कहीं छायादार सूखी जगह पर, खुली जगह पर, क्योंकि बंद नहीं करना है। अगर आपने इसको बंद कर दिया, स्टोर कर दिया तो इसमें फंगस लग सकती है, फिर ये बेकार हो सकते हैं। तो मेरे पास पहले से ही काफ़ी सारे Seeds हैं, लेकिन फिर भी जब किसी को ज़रूरत होगी तो किसी को दे भी देंगे। तो इनको कलेक्ट कर लेते हैं और खुली जगह पर रखेंगे और फिर इसमें से छोटे-छोटे बीज हम आपको दिखाएंगे।
अश्वगंधा के पौधे को ग्रो करने के लिए कोई केयर की ज़रूरत नहीं होती, इसमें खाद भी देने की कोई ज़रूरत नहीं होती अगर आपकी मिट्टी जो है वो अच्छी है। अगर बहुत ज़्यादा हार्ड है तो साल में एक दो बार मिट्टी की गुड़ाई करके गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट डाल दिया कीजिए, क्योंकि जब गमले में लगा होता है तो सीमित जगह होती है तो पौधे को थोड़ा सा न्यूट्रिशन तो चाहिए ही होता है। तो देखिए इस तरह के इसके सीड हैं बहुत छोटे छोटे से, और इन्हीं से ही बहुत सारे पौधे अपने आप ग्रो हो जाते हैं। ईजी टू ग्रो सीड है। इस पौधे को ग्रो करने के लिए तीन से चार घंटे की सीधी धूप ज़रूरी है। कम धूप में ये नहीं ग्रोथ कर पाएगा, पत्तियां कम हो जाएंगी। बस इस बात का ध्यान रखिएगा। मिट्टी में हल्की नमी होनी चाहिए और खाद तो हमने बता ही दिया आपको। बाकी ज़मीन में लगा रहे हैं फिर तो कोई भी देखभाल करने की ज़रूरत नहीं होती, घास की तरह ये अपने आप ग्रो होता ही चला जाता है और कभी ख़त्म नहीं होता क्योंकि बीज गिरते रहते हैं। तो कोई क्वेरी हो तो ज़रूर पूछिएगा। Thank you.